दोस्तों, पाकिस्तानी ड्रामे ना सिर्फ पाकिस्तान में शौक से देखे जाते हैं बल्कि इंडिया और पूरी दुनिया में इनके व्यूअर्स मौजूद हैं। आज हम आपको पाकिस्तान के 10 बेहतरीन ड्रामास के बारे में बताएंगे जिनकी कहानी हकीकत पर मबनी है और जो ब्लॉकबस्टर भी रहे। आज की वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव और दिलचस्प है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलिए। तो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की तरफ। Pakistani dramas based on true story. Number 10, मुबारक हो बेटी हुई है। नंबर 10 पर हमारी लिस्ट पे मौजूद है ड्रामा सीरियल मुबारक हो बेटी हुई है, जिसे तहरीर किया फाइजा इफ्तिखार ने और डायरेक्ट किया बदर महमूद ने। इसकी कास्ट में काफी बेहतरीन अदाकार शामिल थे जैसे कि साइमा नूर, सिबरीन हसबानी, साजिद हसन, आयशा खान, सबूर अली, सैयद टीपू, नाहीद शबीर और मरियम अंसारी। इस ड्रामे का आधा हिस्सा इस ड्रामे की राइटर फाइजा इफ्तिखार की वालदा की सच्ची कहानी पर मबनी है, जिसमें इन्होंने अपनी वालदा को ट्रिब्यूट पेश किया कि इन्होंने कैसे मुश्किल वक्त में ज़माने का सामना करके अपनी बेटियों को बाख्तियार बनाया और ये साबित किया अच्छी लाइफ सिर्फ बेटे से नहीं बल्कि बेटियों के वसीले से भी मिल सकती है। इस ड्रामे को ARY डिजिटल पर नशर किया गया। नंबर 9, सदके तुम्हारे। नंबर 9 पर मौजूद है मशहूर ड्रामा सीरियल सदके तुम्हारे, जिसे तहरीर मशहूर राइटर खलील रहमान कमर ने किया और डायरेक्ट किया मोहम्मद एहतशामुद्दीन ने। ये ड्रामा हम टेलीविजन पर नशर किया गया। इसे एमडी प्रोडक्शन ने प्रोड्यूस किया। इस ड्रामे की कास्ट में शामिल हैं खूबसूरत अदाकारा माहिरा खान, अदनान मलिक, समिया मुमताज, रेहान शेख, फरहान अली आगा, शामिल खान और सानिया शमशाद। खलीलुर रहमान कमर को बहुत से बोल्ड कहानियों की वजह से जाना जाता है, जिनमें सदके तुम्हारे इनकी अपनी मोहब्बत की कहानी है, जिसमें खलीलुर रहमान कमर का किरदार अदनान मलिक और माहिरा खान ने शानू का किरदार अदा किया, जो कि खलीलुर रहमान की मोहब्बत थी। ये ड्रामा पाकिस्तान समेत दुनिया भर में काफी पसंद किया गया था। नंबर 8, रिहाई। नंबर 8 पर हमारी लिस्ट पर मौजूद है ड्रामा सीरियल रिहाई, जिसे तहरीर फरहत इश्तियाक ने किया और डायरेक्ट महरीन जब्बार ने किया और प्रोड्यूस एमडी प्रोडक्शन ने किया। ये ड्रामा भी हम नेटवर्क पर दिखाया गया। इस ड्रामे की कास्ट में शामिल है नुमान इजाज, समीना पीरजादा, सानिया शमशाद, दानिश तैमूर और नौशीन शाह। ड्रामा सीरियल रिहाई काशिफ फाउंडेशन की तरफ से पहला फंडेड प्रोजेक्ट था। इस ड्रामे के जरिए बच्चों की शादी के हवाले से अवेयरनेस पैदा की गई, जो पाकिस्तान के कुछ हिस्सों में बहुत आम है। काशिफ फाउंडेशन के रिकॉर्ड में मौजूद मुख्तलिफ सच्ची कहानियों को जहन में रख के राइटर ने ये कहानी लिखी, जिसमें वुमन पावर के बारे में बताया गया। इस ड्रामे ने काफी शोहरत हासिल की। नंबर 7, मैं सितारा। नंबर 7 पर हमारी लिस्ट में शामिल है ड्रामा सीरियल मैं सितारा। इस ड्रामे की राइटर हैं फाइजा इफ्तिखार, डायरेक्ट किया सीमा ताहिर ने। इसे प्रोड्यूस TV वन चैनल ने किया। इस ड्रामे की कास्ट में शामिल है सबा कमर, अनम फयाज, नुमान इजाज, आयशा गुल, मिकाल जुल्फिकार, मीरा, हसन अहमद, राशिद फारूकी। ये ड्रामा काफी दिलचस्प था। इसकी कहानी फिल्म इंडस्ट्री के अदाकाराओं और डायरेक्टर की जिंदगी पर मबनी थी, सबा कमर पाकिस्तान की बेहतरीन अदाकाराओं में से एक हैं। इन्होंने सितारा का किरदार बखूबी निभाया, जो कि एक गरीब घर की थी। फिल्म इंडस्ट्री में आने के बाद बहुत मशहूर हो गईं। ये ड्रामा बेसिकली अदाकाराओं की इंडस्ट्री पे आने तक की स्ट्रगल और मुश्किलों से मात देकर कामयाबी हासिल करने पर बनाया गया। नंबर सिक्स, प्यारे अफजल। नंबर छह पर हमारी लिस्ट में शामिल है बहुत ही जबरदस्त ड्रामा प्यारे अफजल। ये अपने वक्त में सुपर डुपर हिट हुआ। इसे तहरीर खलील रहमान कमर ने किया। इसके डायरेक्टर नदीम बेग थे। इसे प्रोड्यूस सिक्स सिग्मा ने किया और ये ड्रामा ए आर वाई डिजिटल पर ऑन एयर किया गया था। इस ड्रामे की कहानी काफी मुनफरिद थी। इसकी कास्ट में काफी बेहतरीन अदाकार शामिल थे, जैसे कि हमजा अली अब्बासी, आयजा खान, सना जावेद, सुहाए अली आबरू, फिरदौस जमाल, अनुशे अब्बासी और सबा फैसल। ये एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा था। ये ड्रामा एक हकीकी ज़िंदगी पर मबनी है, जिसे खलील रहमान अक्सर अपने दोस्तों के साथ डिस्कस करते थे। एक इंटरव्यू में खलील रहमान ने बताया कि वो अक्सर इस ड्रामे को हुमायूं सईद, नदीम बेग और यासिर के साथ अपने एक दोस्त का जिक्र करते थे, जिसका नाम अफजल था, जो खुद ही लव लेटर्स लिखकर अपने दोस्तों को बताया करता था कि लेटर्स इसे इसकी महबूबा ने लिखे हैं, जिसे खलील रहमान ने रंगे हाथों पकड़ लिया था। ये कहानी सुनने के बाद यासिर ने आइडिया दिया, क्यों ना हम इसे एक स्क्रिप्ट का शक्ल दे दें, जिसे खलील रहमान ने शुरू में नामुमकिन समझा, लेकिन ये एक कामयाब प्रोजेक्ट साबित हुआ। नंबर फाइव, बागी। नंबर पाँच पर हमारी लिस्ट पर मौजूद है मशहूर ड्रामा सीरियल बागी, जिसे लिखा शाजिया खान ने और डायरेक्ट किया फारूक रंद ने और इसे प्रोड्यूस किया उर्दू वन चैनल ने। इसकी कास्ट में मौजूद है काफी टैलेंटेड एक्ट्रेस सबा कमर, उस्मान खालिद भट्ट, अली काजमी, इरफान खोसट, सरमद खोसट, खालिद मलिक, गौहर मुमताज़ और सबा फैसल शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बागी सोशल मीडिया का नामवर नाम कंदील बलोच पर मबनी है। इस ड्रामा सीरियल में बताया गया कैसे कंदील बलोच को एंटरटेनमेंट की दुनिया में मुख्तलिफ लोगों ने बुरी तरह इस्तेमाल किया। सबा कमर ने कंदील बलोच का किरदार नहायत खूबसूरती से निभाया है। नंबर फोर, खानी। नंबर चार पर हमारी लिस्ट में मौजूद है ड्रामा सीरियल खानी, जिसे लोगों ने काफी पसंद किया। इस ड्रामे को लिखा अस्मा नबील ने और डायरेक्ट किया अंजुम शहजाद ने। खानी की कास्ट में शामिल है सना जावेद, फिरोज खान, कवी खान, महमूद असलम और सनम अंसारी। ड्रामा सीरियल खानी की कहानी भी रोशनी डालती है एक ऐसे दर्दनाक वाकये पे जिसे मीडिया पर काफी बार उछाला गया, जिसमें एक अमीर जादे ने एक मिडिल क्लास फैमिली के इकलौते बेटे को बेदर्दी से कत्ल कर दिया था। ये ड्रामा काफी हिट हुआ। लोगों ने सना जावेद और फिरोज खान की एक्टिंग को बहुत सराहा। नंबर थ्री, उल्लू बराए फरोख्त नहीं। नंबर तीन पर हमारी लिस्ट में शामिल है ड्रामा सीरियल उल्लू बराए फरोख्त नहीं, जिसे लिखा है आमना मुफ्ती ने और डायरेक्ट किया है काशिफ नासिर ने और प्रोड्यूस किया है एमडी प्रोडक्शन ने। ड्रामा सीरियल की मेन कास्ट में शामिल हैं नुमान इजाज, सबा कमर, अरसा गजल, सुहेल अहमद, जुमना जैदी, उमैर राना, उज़मा हसन, सलीम मिराज। उल्लू बराए फरोख्त नहीं भी हकीकत में मबनी हवस और इंतकाम से भरपूर एक कहानी है, जिसे इन सब अदाकाराओं ने बखूबी अपना अपना किरदार निभाया। इसमें दिखाया गया है कि कैसे पैसे की मोहब्बत इंसानी रिश्तों को तबाह कर जाती है और पाकिस्तान के कई शहरों में औरत को ज्यादातर तनाज़ात को सुलझाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
नंबर टू, मेरे पास तुम हो। नंबर दो पर हमारी लिस्ट में मौजूद है ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। इसको लिखा है खलील रहमान कमर ने और इसके डायरेक्टर हैं नदीम बेग। इसको प्रोड्यूस किया है सिक्स सिग्मा प्लस ने। इस ड्रामे ने काफी शोहरत की बुलंदी को छुआ। इस ड्रामे की कास्ट में नामवर अदाकार हुमायूं सईद, अदनान सिद्दीकी, आयजा खान और हीरा मानी शामिल हैं। ये ड्रामा पूरी तरह हकीकत पर मबनी था। जब खलील रहमान ने अपने नाजरीन से ये बात शेयर की, तब इस ड्रामे के व्यूअर्स हैरान रह गए और इस ड्रामे ने ब्लॉकबस्टर होने के कई रिकॉर्ड ब्रेक किए। ये ड्रामा एक शादीशुदा जोड़े की हकीकी ज़िंदगी पर मबनी था। इस ड्रामे में बेसिकली ना ख़त्म होने वाली मोहब्बत के बारे में बताया गया। इस ड्रामे ने छोटे पर्दे से लेकर बड़े पर्दे तक हाइप क्रिएट की। ये ड्रामा ए आर वाई डिजिटल पर नशर किया गया। नंबर वन, डंक। नंबर एक पर हमारी लिस्ट में शामिल है ड्रामा सीरियल डंक। इस ड्रामे की तहरीर मोहसिन अली शाह ने की। इसके डायरेक्टर हैं बदर महमूद। इसको प्रोड्यूस किया बिग बैंग एंटरटेनमेंट ने। इस ड्रामे की कास्ट में नुमान इजाज, बिलाल अब्बास, सना जावेद, लैला वास्ती, अजीका दानियाल, सैफी हसन, फहद शेख, सलमा हसन, युसरा रिजवी, शहवत अलवी और कमल खान शामिल हैं। ये ड्रामा एक फॉल्स हैरेसमेंट इल्ज़ाम पर था जिसने कई लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर दी। ये ड्रामा सुपरहिट हुआ। इस ड्रामे पर देखने वालों ने शदीद तनकीद की। तब इस ड्रामे के राइटर ने बताया कि ये एक लेक्चरार की ज़िंदगी पर बनी सच्ची कहानी है। ये वाकया लाहौर एम ए कॉलेज के प्रोफेसर की है, जिस पर हैरेसमेंट का इल्ज़ाम लगा था, जिसके बाद इन्होंने खुदकशी कर ली और एक लेटर छोड़ दिया कि वो अपना फैसला अल्लाह पर छोड़ते हैं। ड्रामे में दिखाया गया कि प्रोफेसर की बीवी इनको सपोर्ट करती हैं, लेकिन हकीकत पर इल्ज़ाम लगने के बाद प्रोफेसर की बीवी इन्हें छोड़ जाती हैं। इस किरदार को तमाम अदाकाराओं ने बखूबी निभाया। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। लेकिन आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि आपका इनमें से कौन सा ड्रामा फेवरेट है।